से समाजवादी पार्टी में चाहे अभी पल्लवी पटेल का एक बयान आया कि हम मानस को नहीं मानते, रामचरित मानस को, फिर स्वामी प्रसाद मौर्य का बयान आया कि वो कह रहे हैं कि इन टिप्पणियों को वहाँ से हटाया जाए जो चौपाइयाँ हैं, फिर अखिलेश यादव कह रहे हैं कि हम मुख्यमंत्री जी से पूछेंगे कि शूद्र कौन है, मैं शूद्र हूँ नहीं, मैं मुख्यमंत्री से पूछूंगा सदन में। क्या कहेंगे सर, सपा चुनाव में किस ओर जाना चाह रही है?
देखिए, सपा किस ओर जाना चाह रही है तो सपा वाले बताएंगे, लेकिन श्री अखिलेश यादव जी की कोई भी चाल, वह सोच रहे हैं कि हम जाति वैमनस्य फैला देंगे, जो सामाजिक समरसता का एक शानदार वातावरण सबका साथ सबका विकास का है, उस वातावरण को खराब करने में कामयाब हो जाएंगे। और उत्तर प्रदेश जो प्रगति के पथ पर माननीय नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन में, आदरणीय योगी जी की अगुवाई में बढ़ रहा है, उसको रोक लेंगे। तो अब समाजवादी पार्टी के बस की बात नहीं है, क्योंकि समाजवादी पार्टी समाप्तवादी पार्टी होने की शुरुआत अभी स्नातक और शिक्षक एमएलसी के चुनाव से हो चुका है। अब समाजवादी पार्टी डूबता हुआ जहाज है, इसका कोई भविष्य नहीं है। और इस प्रकार के ये आचरण करेंगे तो शायद विपक्ष में अभी जो नेता का पद है, जैसे विधान परिषद से गंवा चुके हैं, वैसे विधानसभा से भी गंवा देंगे।
इंडिया न्यूज़ पे इंटरव्यू में स्वामी प्रसाद मौर्य ने अभी कल ही कहा कि जिस तरह से आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत का बयान आया है, क्या जो हिंदू हैं, जो ब्राह्मण हैं, जो साधु संत हैं, क्या उनका भी सर काटेंगे, उनके ऊपर भी नाम रखेंगे जो मेरे ऊपर रखा गया था?
देखिए, मैं उनके बयान पे कोई प्रतिक्रिया नहीं देता, लेकिन परम पूज्य सरसंघ चालक जी के द्वारा जो भी बयान आया है, मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का स्वयंसेवक हूँ और उनके बयान पर टिप्पणी करना मेरे अधिकार क्षेत्र के बाहर है। लेकिन मैं ज़रूर कहूँगा कि बयान को के गलत अर्थ निकाल करके गलत तरीके से उसको प्रसारित प्रचारित ना किया जाए, इतना ही मेरा कहना।
राहुल गांधी सर बड़ा बयान आया है उत्तर प्रदेश के लिए, वो कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में अधर्म हो रहा है, उन्होंने मुख्यमंत्री के ऊपर भी बड़ी बड़ी टिप्पणी की है, क्या कहेंगे?
देखिए, श्री राहुल गांधी जी को अभी राजनीतिक गंभीरता लाने के लिए मुझे लग रहा है कि अभी उनको पाँच साल और कोई यात्रा निकालनी चाहिए, क्योंकि जब तक वो राजनीतिक गंभीरता नहीं लाएंगे तब तक जो राजनीति के मर्यादा के अनुकूल शब्दों का प्रयोग करना चाहिए वह शब्द प्रयोग नहीं करते। अभी कल का भी जो उनका बयान मैं देख रहा था, वह बयान उत्तर प्रदेश की जनता अस्वीकार करती है, नकारती है।
सर, अभी कांग्रेस की यात्रा वहाँ पे घाटी में समाप्त हुई, मैंने देखा कि तमाम कांग्रेस के नेता घाटी के वादियों में एंजॉय कर रहे थे, घूम रहे थे, टहल रहे थे, बड़ी बड़ी फोटो वीडियो रिलीज कर रहे थे, लेकिन महबूबा मुफ्ती का बयान आया कि कश्मीर तो अफगानिस्तान बन गया है, तो क्या कहेंगे, दो दो दृश्य सामने दिख रहे हैं।
हिंदुस्तान विश्वगुरु बन रहा है और जम्मू कश्मीर अब हिंदुस्तान का उसी प्रकार से हिस्सा जैसे देश के अन्य हिस्से हैं। अब जम्मू कश्मीर से धारा 370 और 35 से समाप्त हो गई है और जम्मू कश्मीर विकास के पथ पर आगे बढ़ गया है। आतंकवाद वहाँ अंतिम सांसें ले रहा है। अब जम्मू कश्मीर में अलगाववादी मानसिकता रख करके अगर कोई सोचे कि वहाँ के राजनीति में उनका भविष्य है, तो जब उन्हें अपना राजनीतिक भविष्य वहाँ अंधकार में दिख रहा है, तब इस प्रकार के उल्टे सीधे बयान आ रहे हैं। वहाँ के माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में, वहाँ के उपराज्यपाल श्री मनोज सिन्हा जी की अगुवाई में वहाँ जो गैर कानूनी ढंग से अवैध कब्जे किए हैं उनको हटाने का काम, और जो वैध तरीके से जिनके पास कुछ भी रहने का ठिकाना भी नहीं उनको बसाने का काम, और जिन गैर कानूनी लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का काम यह किया जा रहा है। मैं तो ऐसे कदम का स्वागत भी करता हूं और जम्मू कश्मीर की जनता भी स्वागत कर रही है और जम्मू कश्मीर देश की प्रगति में साथ साथ चल रहा है।
जी, उप मुख्यमंत्री ने सभी सवालों का बेबाकी से जवाब दिया है। कैमरामैन सर्वजीत साथ राघवेंद्र पांडे, India News, लखनऊ।